हाई फ्रेंड्स वल्कम बैक टो माई चैनल तो फ्रेंड्स आज की जो वीडियो है इस वीडियो में हम बात करेंगे सीटेट के बारे में जी हाँ दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जो सीटेट का 16 और 17 दिसंबर का पेपर कैंसिल हुआ है वह आखिर क कब तक होगा जी हाँ दोस्तों बहुत से स्टुडेंट या कमेंट कर रहे थें कि सर बताएं कि जो 16 और 17 दिसंबर का सीटेट का पेपर कैंसिल हुआ है वह कब तक होगा कब तक जो है कि इस वीडियो में चर्चा करेंगे कि आपका पेपर 5 जनवरी के पहले होगा और 5 जनवरी के बाद अगर होगा तो कब तक होगा अगर 5 जनवरी के पहले होगा तो कब तक होगा तो पूरा डिटेल से इस वीडियो में चर्चा करेंगे अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्काइब कर लिजे और साथ ही में बेल आइकन भी प्रेस कर दिजे जिससे कि मैं कोई नई वीडियो अप्लोड करूँ तो आप तक उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुच जाए तो फ्रेंड शेलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं कि जो इंटरनेट पर खबर वायरल हो रही है कि जो सीटेट का कैंसिल हुआ है पेपर 16 और 17 दिसंबर का वह 5 जनवरी से पहले होगा क्या है तो फ्रेंड देखिए यह जो खबर वायरल हो रही है यह बिलकुल गलत है जी हां दोस्तों आपका सीटेट का पेपर 5 जनवरी के पहले नहीं होगा 5 जनवरी के बाद ही होगा चाहे जब तक हो 10 जनवरी तक 12 ज जारी कर दिया गया है और उसके आगे का जो सिड्यूल है भी जारी तो नहीं किया गया है लेकिन सब कुछ आगे से ही सिड्यूल कर दिया गया है कि किसका पेपर किस तारीक होगा तो आपका जो है के भी जल्दी कैंसिल हुआ है और उस भी जो है कि आपकी सिफ्ट को अर्ज पास हो सकता है या दस से तेरे जन्वरी की बीच में आपका जो सिफ्ठ उसको जो है कि सेडूल कर दिया जाए लेकिन पांच जन्वरी के पहले नहीं हो सकता तो फैंट्स यह जो वाइरल खबर हो रही है बिल्कुल गलत है और फैंट्स आप यह उमेद लगा सकते हैं कि हम आपको जरूर एक वीडियो के माद्यम से उपलब दिखरा देंगे तो फैंट्स अगर आप लोग चैनल पर नहीं है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजिए जिससे कि कोई भी नोटिफिकेशन आता है तो आपको मिलती रहे तो फैंट्स चलिए मिलते हैं अग लि लिए बाइब बाइब